So what's up guys, welcome to the channel. मेरा नाम है Shivam एंड आज के इस वीडियो में बात कर रहे हैं यूट्यूब चैनल्स के बारे में। सो, आप में से काफ़ी सारे लोग जो हैं मुझे रेगुलरली पूछते हैं कि क्या मैं क्रिप्टो का चैनल चलाऊं या नहीं चलाऊं, या मैं इस चीज़ पे चैनल बनाऊं या नहीं बनाऊं, यूट्यूब करना फ़ायदेमंद है भी या नहीं है। So couple of things guys, maximum brands अब यूट्यूब का पावर यहाँ पे समझ रहे हैं एंड वीडियो मार्केटिंग का पावर यहाँ पे समझ रहे हैं। तो यूट्यूब करने का टाइम ये मेरे हिसाब से बेस्ट है। 2022 के एंड में भी अगर आप यहाँ पे यूट्यूब की तरफ इंक्लाइंड हैं एंड आपको ट्राई करना है यूट्यूब, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। सो, दो तरीके से यूट्यूब के बारे में आप सोच सकते हैं। वन is आप जो करियर में ऑलरेडी जाना चाहते हैं उसमें आपको हेल्प हो जाए। दूसरा एक पोटेंशियल करियर। बहुत सारे लोग जब यूट्यूब की बात करते हैं वो बोलते हैं यूट्यूब करूँगा मतलब मैं नौकरी वोकरी छोड़ के सब चीज़ें ना करते हुए यूट्यूब का करियर करेंगे। सेकेंड चीज़ इसमें एक और है, आप जॉब करते हैं, बहुत सारे डेवलपर्स ये करते हैं, आप जॉब करते हैं बट आप प्रोग्रामिंग पे वीडियोस बनाते हैं, आप मार्केटिंग में जॉब करते हैं, आप मार्केटिंग के वीडियोस बनाते हैं, that helps you in your career. आपको प्रमोशंस में, नई जॉब्स ढूंढने में, अपॉर्चुनिटीज़ लाने में बहुत सारा हेल्प होता है। तो यूट्यूब आपके मेन करियर के लिए एक एसेट बन सकता है। सो वो भी एक तरीका होता है यूट्यूब करने का। बट ये सब में अगर हम ये डिसाइड करें कि यार मेरे को as a side hustle YouTube करना है ताकि मैं मेरा चैनल ग्रो हो जाए एंड मैं कुछ पैसे बना सकूँ, पर मुझे मेरा फेस नहीं दिखाना है, हो सके तो मैं मेरा वॉइस भी नहीं डालना चाहता, तो मैं इस चीज इस एंगल को दिमाग में रखते हुए किस तरह के चैनल्स, किस तरह के आइडियाज़ एक्सप्लोर कर सकता हूँ। सो मैं वो कुछ आइडियाज़ आपके साथ आज के इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ। एंड उन आइडियाज़ को डिस्कस करने से पहले गाइज एज ऑलवेज उम्मीद करूंगा आपने लाइक बटन ऑलरेडी दबा दिया, अगर नहीं दबाया तो ज़रूर दबा दें। एंड अगर आपको ये सारे वीडियोस पसंद है ना, आप रेगुलरली देखना चाहते हैं मेरे बनाए वीडियोस, तो आप इस चैनल पर सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। So let's guys start with the first idea जो मुझे काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगता है। बहुत सारे लोग इसको करते भी हैं, कुछ लोग अच्छे से एग्जीक्यूट कर पाते हैं, कुछ नहीं कर पाते हैं। ये वाले आइडिया के लिए आपको एडिटिंग आनी चाहिए। एंड जब मैं बोलता हूँ एडिटिंग आनी चाहिए, मैं ये नहीं बोल रहा आप टीवी एडिटर लेवल के या मूवीज़ एडिट करना आना चाहिए आपको, मैं बोल रहा हूँ बेसिक एडिटिंग, यानी कि आप यूट्यूब पे एक दो घंटे का ट्यूटोरियल देख लेंगे, आपके लिए इनफ होगा। And that is motivational videos वाले चैनल्स। अब मोटिवेशनल वीडियोस स्लैश म्यूजिक वाले चैनल्स आप यहाँ पे बना सकते हैं। बहुत सारे वेबसाइट्स पे फ्री स्टॉक फुटेज अवेलेबल है। फ्री स्टॉक फुटेज का क्या मतलब है? मतलब ऐसा फुटेज, ऐसा वीडियो फुटेज जो आप कहीं पे यूज़ करेंगे तो आपको कॉपीराइट के प्रॉब्लम्स नहीं आएंगे। फ्रीली अवेलेबल है, चाहे पिक्सा बे है, पिक जंबो है या पिक्सेल्स है, अनस्प्लैश है, ऐसे बहुत सारे वेबसाइट्स हैं जहाँ पे रॉयल्टी फ्री एसेट्स आपको मिलते हैं, इमेज एंड वीडियो एसेट्स। आप उन एसेट्स को ले सकते हैं और पॉपुलर जो मोटिवेशनल स्पीचेस हैं उनके ऊपर लगा के मोटिवेशनल वीडियोस बना सकते हैं। मोटिवेशनल वीडियोस का एक ज़माना था, एक ट्रेंड था जब बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर थे, आज रिलेटिवली कम पॉपुलर है, but still they are popular enough कि आप एक सब्सटैंशियल अमाउंट ऑफ मनी यहाँ पे इस तरह के चैनल से बना सकते हैं अगर आप उसको अच्छे से ग्रो कर पाते हैं तो।
मेरा पर्सनल स्टार्ट भी यूट्यूब में मोटिवेशनल वीडियोस वाली एंगल से ही हुआ था। मैंने दो तीन चीज़ें ट्राई की थी and then I started making my own content. But अगर आप अपना फेस नहीं चाहते हैं, अपनी आवाज़ नहीं चाहते हैं, तो मोटिवेशनल वीडियोस वाला कॉन्सेप्ट बहुत ही सही है। दूसरा जो मेरा पर्सनल फेवरेट है, ये पर्सनल फेवरेट के लिए लाइक ज़रूर दबाएं, ये ऐसा आइडिया है जो I think आपके लिए लाइफ में बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ ओपन कर देगा, स्पेशली अगर आप ट्रैवल पसंद करने वाले इंसान हैं तो। एंड वो है सिटीज़ के वॉक थ्रूज। मैं पर्सनली जब मुझे कहीं जाना है, सो फॉर एग्जांपल मैं ट्रैवल का सोच रहा हूँ, एक दो कंट्रीज़ हैं, आने वाले टाइम में मैं थोड़ा आपके साथ शेयर कर दूंगा कहाँ, but because I wanted to know their cities, मैं वो स्पेसिफिक सिटीज़ के वॉक्स, फोर के में वॉक, फोर के में क्या है, आपके फ़ोन से आजकल वीडियो आ जाता है, आपको कुछ नहीं करना है। इस तरह का आप एक ट्राईपॉड आपको अमेज़न से मिल जाएगा और सस्ते में इस तरह का, ये किसका है, ये डिजिटेक का ट्राईपॉड है, I think तीन सौ या चार सौ रुपये का ये ट्राईपॉड आता है। ये आपको अमेज़न से अवेलेबल है। आप, आपका फ़ोन का होल्डर इसके ऊपर आता है और पचास रुपये का वो कुछ होगा या ज़्यादा से ज़्यादा सौ रुपये का होगा। You use that, अपना फ़ोन डालें इस पर, बाहर निकल जाएं सड़क पे और सड़क रिकॉर्ड करें। इमेजिन, आप बहुत सारे लोग बोलते हैं यार वो तो रोम पेरिस में घूम रहा है, आईफिल टावर दिखा रहा है वो बंदा वीडियोस में, सिटी वॉक थ्रू अगर आप सर्च करें तो आप समझ जाएंगे। पर मैं बोलता हूँ इंडिया में लाखों करोड़ों जगहें हैं जो आप दिखा सकते हैं लोगों को। आपके शहर के अंदर एंड आपके शहर के आसपास ट्राइपॉड एंड हज़ारों जगहें हैं जो आप लोगों को दिखा सकते हैं। आप दिल्ली में रहते हैं, कुतुब मीनार है, राइट, कनॉट प्लेस में इतना बड़ा इंडिया का झंडा है, कितना इंटरेस्टिंग साइट है। आप सोचो फॉर एग्जाम्पल मान लो आप सदर चले जाते हो, अगर आप दिल्ली में से हो, राइट, आप सदर जाते हो और आप बोलते हो like an Indian market, right, Connaught Place में आपने कनॉट प्लेस का मार्केट दिखा दिया। अब उसका आपको क्रिएटिव तरीका यहाँ पे सोचना पड़ेगा। चोर बाजार, जूना मार्केट, इस तरह की बहुत सारी अलग अलग सिटीज़ में अलग अलग चीज़ें हैं, अलग अलग प्लेसेस हैं। आपको कुछ नहीं करना है, ना ऑडियो ना आपका फेस, जाना है, वॉक रिकॉर्ड करनी है अपनी। बहुत सारे चैनल्स इसमें अलग अलग एरियाज़ में घूमते हैं। सो मान लो आपके यहाँ पे आ, कोई एक एरिया का नाम है, लेट से जैसे अब मैं Pune की अगर यहाँ पे बात करूँ तो Pune में एक एरिया का नाम है बानेर। सो बानेर एरिया में मैं घूम सकता हूँ जाके, बानेर में सीमेंस का ऑफिस है वो दिखा सकता हूँ, हाई स्ट्रीट है वो दिखा सकता हूँ, तो मैं वहाँ पे चल सकता हूँ। एंड उसका फ़ायदा ये है कि बाहर बैठे लोग जो इंडिया में इंटरेस्टेड हैं, Pune में शायद इंटरेस्टेड है, वो वो देखेंगे, इंडिया में इंटरेस्टेड है वो आपका वीडियो देखेंगे। एंड वहाँ पे फ़ायदा ये हो जाता है specially with such a channel कि आपका जो एड रेवेन्यू है वो बहुत हाई हो सकता है। क्यों? क्योंकि इंडिया के अंदर के बहुत सारे लोकेशंस देखने में बाहर के लोग इंटरेस्टेड होंगे।
बाहर के लोगों को बाहर के लोगों के हिसाब से ऐड दिखता है, उस ऐड का सीपीएम बहुत ज़्यादा हाई होता है। तो इंडिया में पर 1000 व्यूज़ आपको तीस रुपये से चार सौ रुपये के बीच में मिल जाता है ऑन एन एवरेज। चार सौ रुपये अगर आप मार्केटिंग बिजनेस के वीडियोस बनाते हो, जैसे मेरा मेन चैनल जब मैं मार्केटिंग के वीडियोस बनाता था कुछ मुझे पौने चार सौ रुपये पर one thousand views YouTube ad से आता था सिर्फ। Now if I compare it with बाहर की ऑडियंस अगर आती है तो we are looking at a minimum of चार सौ रुपये पर वन थाउजेंड व्यूज से लेकर हजारों रुपए पर वन थाउजेंड व्यूज। सो आपके पास जो सिर्फ एड रेवेन्यू से अपॉर्चुनिटीज ओपन हो जाती हैं रेवेन्यू बनाने की एंड इनकम बनाने की with such a YouTube channel जिसमें आप वॉक कर रहे हो जगह जगह पे, वो काफ़ी ज़्यादा हाई है एंड आपको वो एक एंगल आप ये वाला यहाँ पे एक्सप्लोर डेफिनेटली डेफिनेटली कर सकते हैं, ना आवाज़ ना कुछ और चाहिए। नंबर तीन, now looking at your hobbies, ठीक है। अब नंबर तीन में बहुत सारे आइडियाज़ आ जाते हैं, सिर्फ एक आइडिया नहीं है। अगर मैं एक आइडिया का एग्जाम्पल आपको देना चाहूँ तो लेट से आपको कुकिंग पसंद है या आपको ड्राइंग पसंद है, आपको सेम चीज़ करनी है, इस तरह का एक ट्राइपॉड लेना है, ठीक है। ये ट्राइपॉड में आप देखो यहाँ से ये ऐसे हो जाता है, समझ रहे हो। अब मेरा फ़ोन जब मैं इस पे लगाऊंगा और इसकी मैं टांगें लंबी कर दी मैंने, अब जब मैं इसका फ़ोन यहाँ पे लगाऊंगा तो ये फ़ोन नीचे देखेगा ज़मीन, राइट। यानी कि अगर मैं टेबल पे कुछ कर रहा हूँ तो मैं ओवरहेड व्यू उसका ले सकता हूँ। तो ये हरकत आप अपनी किचन में कर सकते हैं अगर आपको कुकिंग पसंद है। अगर आपको ड्राइंग पसंद है तो ये हरकत आप अपने स्टडी टेबल पे कर सकते हैं ड्राइंग करते हुए। अलग कुछ नहीं करना है। जो आप नॉर्मली ड्राइंग कर रहे हैं ना, डूडल कर रहे हैं, चाहे प्रैक्टिस कर रहे हैं, चाहे कुछ भी कर रहे हैं, कुछ स्पेशल नहीं करना है। ओ वाओ मेरे को आज वीडियो बनाना है, मेरे को ये स्पेशल करना नहीं, नहीं, चीज़ों को ईजी रखें। स्टार्टिंग में पहले फिगर आउट करें कि आपको क्या पसंद है, क्या पसंद नहीं है, वीडियोज़ बनाने आ रहे हैं नहीं आ रहे। उसके लिए जो आप काम कर रहे हैं वो काम करते रहें और साथ में ये एक कैमरा आपके फ़ोन का ऑन कर दे एंड उसको रिकॉर्ड करने दे पूरा session. Specially with drawing, time lapse is very interesting. Cooking में अगर आपको एग्जाम्पल देना चाहूँ तो एक बहुत ही पुराना ब्रांड है, आपको I don't know पता है नहीं पता है, जिसका नाम है टेस्टी। उनका पूरा चैनल इस चीज़ पे बना है, उनका पूरा बिजनेस करोड़ों का इस चीज़ पे बना है। ऐसे बहुत से चैनल हैं जो ये इस तरह के वीडियोस यहाँ पे करते हैं। क्या ये मेरा पर्सनल फेवरेट वीडियो होगा जो मैं देखना चाहूँगा? Probably not. सिटी के वॉक्स मैं देखता हूँ, पर without a voice I am not a big fan of watching cooking videos और आर्ट वीडियोज, बट बट अगर आप यूट्यूब पे जाएं और ऐसे चैनल्स देखें जो इस तरह का कंटेंट करते हैं, उनको लाखों करोड़ों व्यूज़ आ रहे हैं। तो मैं आपकी ऑडियंस नहीं हूँ, बट कोई तो है जो आपकी ऑडियंस है। तो आप ऐसा क्या करते हैं इंटरेस्टिंग जो आप लोगों के साथ शेयर कर सकते हैं। आप वीडियो एडिटर हैं तो आपका जो वीडियो एडिटिंग का पूरा प्रोसेस है आप उसका स्क्रीन रिकॉर्ड कर सकते हैं एंड उसको आप यूट्यूब पे पब्लिश कर सकते हैं रेगुलरली, राइट। इस तरह की इंटरेस्टिंग चीज़ें आपको देखनी पड़ेंगी कि आप क्या ऐसी एक्टिविटी करते हैं डेली के काम में जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद है, जिसको आप लोगों के साथ शेयर कर सकते हैं किसी ना किसी फॉर्मेट में। क्या वो वीडियो बनाना है, क्या वो क्या है, that now comes to you. अब उसमें एजुकेशन आपको ऐड करना है। You can't just say कि यार चलो मैं ड्राइंग कर रहा हूँ देख लो अब, ना ना ना, उसमें किसी तरह का ट्यूटोरियल, किसी तरह का प्रोसेस आप ऐड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मान लो आप आर्ट आर्टिस्ट हैं एंड आप एक आर्ट वर्क स्टार्ट करते हैं, तो यूजुअली आर्ट वर्क में जब अपन बात करें तो पहले पेंसिल से आप उसका बेस एक अपना रेशोज़ वगैरह, मान लो आप ह्यूमन फिगर का ड्राइंग कर रहे हैं, राइट, तो आप आपके रेशोज़ वगैरह डिसाइड करोगे, एट हेड्स टॉल वगैरह वगैरह वगैरह। उसके बाद आपने उसके ऊपर आप काम करना स्टार्ट करते हो, लेयर बाय लेयर आर्टिस्ट काम करता है। सो ये जो लेयर बाय लेयर वाला काम हो रहा है, इसको आप अपने फ़ोन में ही बाकायदा इन शॉर्ट नाम का एक एक सॉफ्टवेयर है, एक ऐप है, सॉफ्टवेयर भी नहीं एक ऐप है फ़ोन के लिए, उसमें एडिट कर सकते हैं। सिर्फ टेक्स्ट डाल दें कि ये ये मैंने किया, अब ये ये किया, अब ये ये किया। इसी का एक पैरेलल वर्जन अगर आप देखना चाहें तो एक बहुत ही अच्छा इंटरेस्टिंग स्लो चैनल है जिसका नाम है हर 86 मीटर स्क्वायर। तो एक लड़की है, ये जर्मनी में रहती है एंड वो अपनी जो दिनचर्या है उसको बस रिकॉर्ड करती है। कोई आवाज़ नहीं है, यानी कि उसकी आवाज़ नहीं है, उसका फेस आता है, कभी-कभी आता है, डजेंट मैटर, अगर फेस ना भी आए तो भी आपका काम यहाँ पे चल जाएगा, बट उसकी कोई नरेशन नहीं है। जो उसको बोलना होता है वो अपने कैमरा से बोलती है, कब किस तरह का व्यू दिखाना है कब नहीं दिखाना है वो अपने कैमरा से बोलती है, और वो नीचे सबटाइटल से बोलती है। And she gets millions and millions of views आज की डेट में। बहुत सारे लोग बोलते हैं इस तरह के चैनल डेड है, नहीं, इस तरह के चैनल नहीं डेड है। तो ये तीन मेन आइडियाज़ हैं, इसके अंदर आपको समझ ही गए होंगे आप, बहुत सारे अलग-अलग आइडियाज़ आप इनमें ऐड कर सकते हो। तो ये कुछ आइडियाज़ आप ट्राई कर सकते हैं अगर आप इंटरेस्टेड है एक यूट्यूब चैनल स्टार्ट करने में, बट आपको पता नहीं है कि आपको किस तरह का यूट्यूब चैनल स्टार्ट करना चाहिए या क्या शेयर करना चाहिए। तो गाइज आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। एज ऑलवेज अगर आपको इस वीडियो में वैल्यू मिली है तो लाइक बटन जरूर दबाएं एंड चैनल पर सब्सक्राइब करना मत भूलें। आने वाले दिनों में बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीज़ें, बहुत सारे इंटरेस्टिंग वीडियोज़ मैं आपके लिए इस चैनल पर लेकर आ रहा हूँ। Guys this is Shivam signing off from Financial Funda. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।